नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली एक आर्टिकल आया था इंडियन एक्सप्रेस में और वहां पर बेसिकली बातचीत की गई थी thawing permafrost के बारे में। एक प्रकार का इंटरव्यू आप कह सकते हो, जहां पर यह जानने की कोशिश हो रही थी कि thawing permafrost की वजह से क्या कोई दूसरा pandemic आ सकता है। जो अभी हम pandemic से गुजर रहे हैं कोविड नाइनटीन से, तो क्या इस तरह का कोई और pandemic हमें देखने को मिल सकता है। तो बहुत सारे क्वेश्चन मन में होंगे कि ये thawing permafrost होता क्या है, इससे pandemic का क्या रिलेशन है। तो काफी कुछ जानने को है यहाँ पर, डिटेल से हम समझेंगे कि एग्जैक्टली हम किसकी बात कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं काफी कम दाम पर आप उसको अवेल कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली चल क्या रहा है। देखिए लेटेस्ट अगर आप आईपीसीसी की रिपोर्ट देखोगे, intergovernmental panel on climate change, इनके द्वारा हर समय पर कुछ ना कुछ रिपोर्ट ला, लाया जाता है। तो इन्होंने यहां पर वार्निंग दी है कि global warming जैसे जैसे इंक्रीज हो रहा है, इसकी वजह से जो arctic permafrost है, अब देखो permafrost क्या होता है वो आप समझिए। ये एक प्रकार से आप कह सकते हो कोई भी जमीनी सतह, मतलब रॉक हो गया, ग्राउंड हो गया, कोई भी जो जमीनी सतह होता है वहां पर वो लगातार दो साल तक अगर जीरो डिग्री आप उससे कम होता है और वहां पर एक प्रकार से परमानेंटली आप कह सकते हो कि आइस जमा हुआ है, तो उसको permafrost कहते हैं। इसके नाम से आप समझ पा रहे होंगे, परमा परमानेंट और फ्रॉस्ट मतलब ऑब्वियसली जो जमा हुआ है आइस से। तो अगर आप हमारे यहां पर देखो तो arctic permafrost आपको ऊपर जो नदन वाला पार्ट है, नदन हेमिस्फीयर में, यहां पर आपको देखने को मिलेगा, स्पेशली जो रशिया वाला आप काफी बड़ा एरिया देख सकते हो। तो ये ओवरऑल अगर आप देखिए तो 15% ओवरऑल जो लैंड एरिया है हमारे विश्व का वो उसको कवर करता है permafrost. तो जैसे जैसे global warming बढ़ती जा रही है तो थॉइंग देखने को मिल रहा है, मतलब कि ये जो permafrost हुआ करता था वो धीरे धीरे पिघल रहा है यहां पर, और जो सतह है वो एक्सपोज होते जा रही है, तो इसी को thawing permafrost कहते हैं। तो यहां पर यही आईपीसीसी रिपोर्ट के द्वारा बोला गया है कि global warming बढ़ते जाएंगे तो यहां पर जो थॉइंग है ग्राउंड का वो देखने को मिलेगा, और इसकी वजह से जो ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं जैसे कि मीथेन हो गया, carbon dioxide हो गया, ये और ज्यादा रिलीज होंगे और हमारी जो धरती है और भी ज्यादा वार्म होती जाएगी। तो इसका फर्दर आप कह सकते हो ना कि एक प्रकार से ये अलग-अलग कॉन्सिक्वेंसेस हमें देखने को मिल रहा है। अब क्वेश्चन ये आता है कि what will be the immediate effect, मतलब ये जो permafrost मैंने आपसे बात किया, ये जो पूरा सर्कल हम देखने को मिल रहा है यहां पर, ये जैसे जैसे मेल्ट होता जाएगा और ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ता जाएगा तो इसका इमीडिएट इफेक्ट क्या होगा। देखिए यहां पर सबसे पहला जो इंपैक्ट बताया जा रहा है वो उन देशों के ऊपर होगा, मतलब ये जो भी देश आप देख रहे हो ना, जैसे ऊपर का कनाडा हो गया, यहां पर ग्रीनलैंड तो है ही है, इसके अलावा यहां पर जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं आपके, नॉर्वे, स्वीडन, ये वाले हो गए, और रशिया का काफी बड़ा एरिया यहां पर कवर करता है। इन सभी देशों में अगर आप देखिए तो कुछ कुछ जगह पर जो permafrost वाला रीजन है वहां पर रोड्स की कंस्ट्रक्शन की हुई है, बिल्डिंग्स की कंस्ट्रक्शन की हुई है। तो जाहिर सी बात है जब वो permafrost पिघलेगा तो ये रोड और बिल्डिंग्स के ऊपर इंपैक्ट आएगा। तो सबसे पहला इंपैक्ट तो आपको इन देशों के ऊपर ये चीज देखने को मिल रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल रशियन रेलवेज, उनके कई सारे रेलवे नेटवर्क आपको वो permafrost से गुजरते हैं। उनको लगता है कि नहीं नीचे यहां पर हमेशा परमानेंटली जमा हुआ रहेगा, लेकिन जाहिर सी बात है वो पिघलेगा तो जो रेलवे लाइन है उसमें आपको डिस्टर्बेंस आएगी। नॉर्थ वेस्ट ऑफ कनाडा में अगर आप देखिए तो एक सेक्शन ऑफ रोड है जहां पर पहले ग्राउंड लेवल को पहले क्या करना होता है, और ज्यादा चिल करना होता है, मतलब और ज्यादा फ्रीज करवाना होता है ताकि जो permafrost है वो प्रिजर्व रहे। और इसके लिए आप खर्चा देखो कितना आता है, 500 मीटर्स ऑफ रोड के लिए, सिर्फ पांच आधे किलोमीटर रोड के लिए 4 मिलियन डॉलर का खर्चा आता है। तो यू कैन इमेजिन कि इसकी वजह से फर्दर जो प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर वो permafrost रहता, अगर global warming नहीं होती तो ये खर्चा उनको नहीं उठाना पड़ता इतनी बड़ी मात्रा में, लेकिन ये करना पड़ रहा है बिकॉज पर, thawing permafrost हो रहा है। और बिगेस्ट इंटरनेशनल प्रॉब्लम इसकी वजह से क्या होगा कि जो ऑर्गेनिक मटेरियल है वो आपका एक्सपोज होता जाएगा। Material will become available for microbiota to break down. आप जस्ट इमेजिन करके देखो, ये जो permafrost, ये जो आइस वाला पूरा रीजन है, पहले आइस एज वगैरह भी हुआ करता होगा, तो उस समय पे से यहां पर आइस जमा हुआ है, उसके नीचे जो भी कुछ है वो कई हजारों वर्षों से वो अंडरग्राउंड जमा हुआ है। लेकिन जैसे जैसे अब ये थॉइंग होगा, मतलब ये निकलेगा आइस जो है, तो वो एक्सपोज होता जा रहा है और इसकी वजह से जो ऑर्गेनिक मटेरियल है वो हमें देखने को मिलेगा और माइक्रोबायोटा जो है वो उसको ब्रेक डाउन करेंगे। फर्दर यहां पर एक और चीज जो बताई गई है एनवायरमेंटलिस्ट के द्वारा, वो यही है कि carbon dioxide रिलीज होगा। और आपको पता है carbon dioxide ऑलरेडी हम रिलीज कर रहे हैं इस समय, इसकी वजह से global warming बढ़ी है, तो फर्दर carbon dioxide रिलीज हो रहा है क्योंकि ब्रेकडाउन हो रहा है ना, माइक्रोबायोटा वो उसके ऊपर ब्रेकडाउन करेंगे ऑलरेडी जो चीजें उसके अंदर नीचे प्रेजेंट थी, तो ये होगा। इसके अलावा मीथेन, मीथेन आपको समझना है वो carbon dioxide से 25 से 30 गुना ज्यादा पोटेंट होता है ग्रीन हाउस गैस। मतलब जो, जो global warming का इंपैक्ट आता है carbon dioxide से, उससे 25-30 गुना ज्यादा इंपैक्ट मीथेन की वजह से आता है। तो इसके अंदर से मीथेन भी रिलीज हो रहा है, ये सारी चीजें रिलीज हो रही हैं जो कि बहुत ही बड़ा कंसर्न है। इनफैक्ट यहां पर मैं आपको कुछ आंकड़े देना चाहता हूं। टोटल क्वांटिटी ऑफ carbon, ऐसा बताया जाता है कि वहां पर permafrost रीजन में जो जमा हुआ है उसकी संख्या करीब 1500 बिलियन टन्स है। जी हाँ, 1500 बिलियन टन्स। और टॉप 3 मीटर, जो ऊपर का 3 मीटर है आपका, आ, आ, permafrost के नीचे, तो ये अगर आप देखोगे तो वहां पर अकेले 1000 बिलियन टन्स जो है वो आपका, अ, जमा हुआ है। और करेंटली अगर आप देखिए विश्व भर में हम हर साल जो carbon रिलीज करते हैं उसकी संख्या 10 बिलियन डॉलर टन्स है। तो यू कैन जस्ट इमेजिन कि जो भी हम इस समय कदम ले रहे हैं इंडस्ट्रियल एमिशंस को जो भी, अ, कम करने के लिए कि carbon नहीं रिलीज होना चाहिए, ई व्हीकल की तरफ हम बढ़ रहे हैं, लेकिन अगर ये permafrost आपका निकलता जाएगा तो यू कैन इमेजिन कि अगर ये 1500 बिलियन टन्स का 1% भी अगर रिलीज हो गया किसी साल में, तो जो भी हमने यहां पर कदम लिया है उसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या सामने निकल कर आई है ये आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि इसका इंपैक्ट क्या होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर यह भी बताया गया इस पूरे आर्टिकल में जो मैंने पढ़ा कि कई और ज़्यादा स्टडीज़ की आवश्यकता है। जैसे कि यहाँ पर जो अभी तक ज़्यादातर स्टडीज़ यही की गई हैं कि permafrost के नीचे कितना ज़्यादा carbon मौजूद है। इनफैक्ट कुछ एविडेंस तो ये भी सामने निकल कर आए हैं, 2019 का जो एक रिपोर्ट पब्लिश हुआ था कि यहाँ पर पहले क्या थे कि वो वो carbon स्टोर हाउस थे, carbon को स्टोर करके रखते थे, अगर वो निकलता जाएगा तो प्रॉब्लम होगा, जाहिर सी बात है। लेकिन आज के डेट में वो नेट एमिटर्स ऑफ carbon हो गए हैं, मतलब कि वहां से carbon रिलीज हो रहा है, rather than storing the carbon वो रिलीज कर रहे हैं, जो कि हमारे विश्व के लिए घातक हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पर यह बोला गया कि इसके ऊपर तो स्टडी करनी चाहिए हमें और ज्यादा कि एग्जैक्टली वहां पर चल क्या रहा है, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर और भी कई सारी चीजों के ऊपर स्टडी करने की आवश्यकता है, जैसे कि फॉरेस्ट फायर हो गया। रशिया का मैं आपको बताऊं तो इसी साल यहां पर इतना बड़ा आग लगा था रशिया में कि उसकी अगर आप लेंथ देखोगे ना जो साइज के हिसाब से, तो पोर्चुगल जो है, एक देश पोर्चुगल जो है यूरोप के अंदर, उसके जितना बड़ा साइज का पूरा आग लगा हुआ था रशिया के अंदर। सो यू कैन इमेजिन कि फॉरेस्ट फायर की वजह से फर्दर वहां पर permafrost जो है वो आइस वगैरह है वो पिघलेंगी और प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी। लेकिन लास्ट में यहां पर क्वेश्चन आता है जो मैंने स्टार्टिंग में पूछा आपसे कि क्या thawing permafrost की वजह से जो pandemic है, क्या एक और कोई दूसरा pandemic आ सकता है? देखिए pandemic कैसे आएगा, जैसे अभी वायरस रिलीज हुआ एनवायरनमेंट के अंदर तो pandemic आ गया, कोविड नाइनटीन pandemic जिसको कह रहे हैं। वैसे ही कोई वायरस या बैक्टीरिया अगर रिलीज होता है thawing permafrost की वजह से तो क्या दूसरा pandemic आ सकता है? देखिए permafrost बताया जा रहा है कि इसके बारे में लोगों को उतनी ज्यादा जानकारी नहीं है, बहुत सारे सीक्रेट्स हैं अभी भी इसके अंदर। रिसेंटली यहां पर जो रशिया के अंदर permafrost से मैमूथ पाया गया था, मैमूथ आपको पता होगा, इस तरह का लार्ज एनिमल, बहुत हजारों वर्षों पहले इस तरह का कोई लार्ज एनिमल होता होगा, तो उसका जो डेड बॉडी है, जो कैरेकस जो हम कहते हैं, वो मिला था। और धीरे धीरे क्या होने लगा कि वो डिग्रेड होता जाएगा तो उसमें से बैक्टीरिया निकलते जाएंगे। तो डेफिनेट सी बात है कि हमें एक बहुत बड़ा सरप्राइज मिल सकता है, ऐसा कोई बैक्टीरिया फिर एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाएगा जो कि काफी लीथल साबित हो सकता है। अब एग्जैक्टली क्या वो लीथल होगा नहीं होगा वो तो समय बताएगा, उसके बारे में नहीं पता, लेकिन ऐसा डर है कि permafrost की वजह से कोई वायरस या बैक्टीरिया कुछ भी वहां से रिलीज हो सकता है जो कि हमें प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। ऑल्सो यहां पर एक चीज ध्यान रखना है कि permafrost जब हुआ था तो कई हजार वर्षों पहले हुआ था, उस पर्टिकुलर रीजन में जो ऊपर का मैंने आपको बताया arctic सर्कल वाला, वहां पर पहले ह्यूमंस भी नहीं रहा करते होंगे उतनी संख्या में। आज के डेट में क्या है कि वो वो आपका पिघलता जा रहा है। तो इसको आप जस्ट एक एग्जांपल लेकर देखिए, जैसे कि भारत में जो जो पूरा ट्रॉपिक वाला रीजन है, ठीक है, यहां पर जितने बैक्टीरिया वायरसेस पाए जाते हैं उतना आपको permafrost रीजन में देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जैसे जैसे global warming बढ़ रही है तो वो हैबिटेबल बनता जा रहा है वो जगह, और वैसे वैसे वहां पर भी बैक्टीरिया वायरस की संख्या बढ़ती जाएगी, क्योंकि वो उसको वो, वो मॉइस्चर और वो एनवायरनमेंट मिलता जाएगा धीरे धीरे। तो उसकी वजह से एनवायरनमेंट में कई बैक्टीरिया और वायरस रिलीज हो सकते हैं जो कि pandemic ला सकते हैं विश्व भर में, ऐसी यहां पर आशंका जताई जा रही। तो अल्टीमेटली यहां पर ध्यान किसके ऊपर देना है कि जो permafrost है वो तेजी से ना पिघले, वहां पर हमें उसको प्रिजर्व करके रखना है, ऐसा यहां पर बताया गया है। तो आई होप कि आपको काफी कुछ इसमें समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली ये thawing permafrost है क्या, उससे डर क्या हो सकता है।
जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखो, अभी जो मैंने आपको रीजन दिखाया था ना, वो टुंड्रा रीजन कहते हैं। आपने पढ़ा होगा ना, जो अलग अलग बायोम्स होते हैं, टुंड्रा, टाइगा। तो जो टुंड्रा वाला है वो अर्थ का सबसे ड्राइएस्ट प्लेस क्यों कहा जाता है उसको? यहाँ पर चार ऑप्शन है, इसको ध्यान से पढ़िए। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए और वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं आप उसको अवेल कर पाएंगे। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.